आज विश्व पर्यावरण दिवस है और पूरी दुनिया में सभी लोग पर्यावरण के प्रति अपनी चिंता जाहिर कर रहे हैं और जनमानस के द्वारा पर्यावरण के प्रति क्या कुछ किया जा सकता है, इसके लिए भी विचार विमर्श हो रहा है। इस वर्ष का विश्व पर्यावरण दिवस हम सभी लॉकडाउन के अंतर्गत इसे मनाने की योजना रख रहे हैं और आपको मालूम होगा कि पिछले 50 वर्षों से लगभग हम सभी विश्व पर्यावरण दिवस पर अपनी चिंता जाहिर करने के लिए इस दिन को आयोजित करते आए हैं। सर्वप्रथम 1972 में संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा पर्यावरण पर चिंता जाहिर करते हुए अपनी बात रखी गई थी और फिर 1974 में पूरे विश्व में 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाने के लिए हम सभी तैयार हो गए। आखिर हम ये 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस किस लिए मनाते हैं? आप सभी जानते हैं कि समय के अनुसार, समय के साथ-साथ हमारा विकास तो हुआ है, लेकिन इस विकास के साथ-साथ हमने पर्यावरण के साथ भी छेड़छाड़ की है और वो प्रकृति, वो पर्यावरण जो हम सभी को, मानव जाति को, पशु पक्षियों को, पेड़ पौधों को, फूल तितलियों को संरक्षित करके रखता है, आज हम सभी उससे प्रभावित हो रहे हैं। इसलिए ये हमारा दायित्व है कि जिस प्रकृति ने हमें जीने का अवसर दिया है, जिस प्रकृति से हम जल ग्रहण करते हैं, जिस प्रकृति की शुद्ध हवा से हम जीने के लायक हो सकते हैं, आज हम उसी हवा, जल, मौसम, जंगल इत्यादि को बहुत ही विपरीत स्थिति में देख रहे हैं। इसलिए मैं ये मानता हूं कि आज का यह दिन हम सभी के लिए, पूरे पृथ्वी के, पूरी दुनिया के एक-एक जनमानस के लिए ये महत्वपूर्ण है कि हम आज के दिन पर्यावरण के प्रति अपनी चिंता जाहिर करें। आप सबों को मालूम होगा कि प्रतिवर्ष विश्व पर्यावरण दिवस को मनाने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा एक थीम दिया जाता है, निर्धारित किया जाता है और इस वर्ष का थीम है बायोडायवर्सिटी, सेलिब्रेट बायोडायवर्सिटी, जैव विविधता। और उसके साथ-साथ एक थीम और लगा है, प्रकृति के लिए समय, टाइम फॉर एनवायरनमेंट।
इस वर्ष कोलंबिया एवं जर्मनी के संयुक्त तत्वावधान में ये विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जा रहा है। लेकिन हम सभी भारतवर्ष के और सभी अन्य राज्यों के, सभी अन्य देशों के लोग आज पर्यावरण के साथ जुड़ रहे हैं। आप सबों को मालूम है कि समय के साथ-साथ जब आबादी का विस्फोट हुआ, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, आर्थिक दृष्टिकोण से संपन्न तो हम हुए, लेकिन व्यवसाय जिस तरह से बढ़ता गया, आर्थिक दृष्टिकोण से जैसे जैसे हम विकसित होते गए, प्राकृतिक संसाधनों के साथ हम सबों ने बहुत ही अधिक छेड़छाड़ किया है। और आज इस ऐसी स्थिति है कि क्या जल, क्या थल, क्या वायुमंडल और क्या जीव जंतु सभी प्रभावित हो रहे हैं। हम सभी आए दिन अखबारों में पढ़ते हैं कि कई प्रकार की प्रजातियां, चाहे वो ऑर्गेनिजम्स के हों, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के हों, ये विलुप्त होते चले जा रहे हैं। They are facing extinction. और उस एक्सटिंक्शन के कारण बायोडायवर्सिटी, जैव में जो विविधता है, उनके एक्सटिंक्शन के कारण एक अवयव का दूसरे अवयव पर भी उतना ही गंभीर प्रभाव पड़ रहा है। इसलिए ये हम सबों का दायित्व है कि हम सभी प्रजातियों के संरक्षण के लिए चिंतित हों। और उस चिंता के दौर में हम क्या कर सकते हैं? केवल चिंता करने से तो हमारा मकसद पूरा नहीं होता। और अगर हम चिंता जाहिर करते हैं तो हमें जो पर्यावरण दिवस का विषय है, टाइम फॉर एनवायरनमेंट, हमें प्रकृति के लिए समय देना होगा, प्रकृति के साथ अपने आप को जोड़ना होगा। प्रकृति के साथ जोड़ने और अपने आप को सीधे तौर पे लगाने का मतलब यह है कि हम अगर जल के विषय में चिंता करते हैं तो हमें यह सोचना चाहिए कि अगर आज हम जल प्रदूषण की बात कर रहे हैं तो हम व्यक्तिगत स्तर पर, पारिवारिक स्तर पर, सामाजिक स्तर पर जल प्रदूषण के रोकथाम के लिए क्या कर सकते हैं, उसमें हमें समय देना चाहिए। अगर जल के भूमिगत जल की विषय के बारे में बात करते हैं तो हर जगह यह चर्चा है कि ग्राउंड वाटर का डिप्लीशन हो रहा है, तो हम ये क्या कर सकते हैं कि ग्राउंड वाटर को कंजर्व कर सकें। आजकल आप सभी जानते हैं रेन वाटर हार्वेस्टिंग, जल संचयन की प्रक्रिया चल रही है। हम अपने आप को प्रकृति के साथ जोड़ें, उस पर विचार करें, समय दें और व्यक्तिगत स्तर पर, अपने पारिवारिक स्तर पर हम ये तय करें कि जल, जल संचयन, जल संरक्षण के विषय में हम क्या योगदान दे सकता है, दे सकते हैं। और रेन वाटर हार्वेस्टिंग अपने अपने घरों में जल के वर्षा के जल को एकत्रित करते हुए हम उसमें अपनी योगदान अपना दे सकते हैं। अगर हम बात करते हो पौधों की, तितलियों की, फूल की, क्या हम अगर शहरों में भी रहते हैं तो हम समय निकालकर अपने गमलों में अच्छे फूल नहीं लगा सकते, अच्छे पौधे नहीं लगा सकते, उनकी हरियाली का आनंद नहीं ले सकते? उनके साथ हमें समय देना होगा, पौधों के साथ हमें खेलना होगा, पौधों को अपने परिवार की तरह उन्हें प्यार देना होगा। और आप फिर ऐसा महसूस करेंगे कि उनके साथ जुड़कर आपके मनोविचार, आपके मनोभाव, आपका मस्तिष्क, आपका मन सभी सुंदर बनता है, आप सभी खुश रहते हैं। इस प्रकार अगर हम स्वच्छता की बात करते हैं, ऐसे तो हमारे देश में स्वच्छता के विषय में हम सभी जागरूक हैं, स्वच्छता अभियान से हम सभी जुड़े हैं, लेकिन प्रकृति के साथ इस स्वच्छता अभियान में भी हम अपने आप को शामिल करें। नदियों को, पोखरों को, कुओं को कैसे हम स्वच्छ रख सकते हैं, समुदाय को हम कैसे जोड़ सकते हैं और उसके साथ हम जुड़ सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि आज जो हम प्रजातियों के विलुप्त होने की बात कर रहे हैं, लगभग 50 मिलियन, अगर उसे हम 10 लाख से गुणा कर दें, इतने सारे ऑर्गेनिजम्स हमारे पृथ्वी पर हैं और ये सभी एक दूसरे के पूरक हैं। इकोसिस्टम के बैलेंस करने के लिए ये सभी एक दूसरे के साथ जुड़े हैं। लेकिन आज हम इकोलॉजिकल इंबैलेंस की बात करते हैं, डिस्ट्रक्शन ऑफ इकोसिस्टम की बात करते हैं और ये भी मानते हैं कि लगभग एक मिलियन जो हमारे जीव जंतु हैं, प्रजाति हैं, आज विलुप्त होने के कगार पर आ रहे हैं, आ गए हैं। इसलिए ये चेतावनी का वक्त है और आज का यह दिन विश्व पर्यावरण दिवस हम सबों के लिए ये याद दिलाने वाला दिन है कि इन विलुप्त होने वाली प्रजातियों के संरक्षण के लिए हम क्या कर सकते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा आने वाला जो ये समय है, दशक 2021 से 2030 तक, इसे हम डिकेड ऑफ इकोसिस्टम मनाने जा रहे हैं। यानी इकोसिस्टम के रेस्टोरेशन के लिए, उनके पुनरुद्धार के लिए हम कैसे अपने आप को सम्मिलित करें और उसे फिर से अपने इकोलॉजिकल सिस्टम को और हरित बनाएं और मजबूत बनाएं और एक दूसरे के पूरक जो हम लोग हैं सबों को समानता मिल सके।
आप सबों को मालूम है कि संयुक्त राष्ट्र ने एक और घोषणा की है पर्यावरण पर चिंता व्यक्त करते हुए कि 2050 तक हम लोगों को इस प्रकार से अपने आप को तैयार करना है कि हम 2050 में living with harmony with nature, प्रकृति के साथ एक हार्मनी के साथ रहने के लायक हम बन सकें। इधर कुछ दिनों में मीडिया में चर्चा थी और हम सबों ने भी महसूस किया कि पिछले करीब 60 दिनों से जो भारतवर्ष में लॉकडाउन इस कोविड 19 के कारण किया गया सबों की सुरक्षा के लिए, उसमें पर्यावरण किसी न किसी तरह से लाभान्वित हुआ है। आप सबों ने मीडिया में देखा होगा, पढ़ा होगा कि गंगा नदी कई जगहों पे गंगा का जल, उसका रंग, उसके गंध बड़े स्वच्छ नजर आ रहे हैं। यह भी जानकारी मिली कि कई ऐसे राज्य जो हिमालय से लगे हैं, नेपाल की तराई से लगे हैं, वहां जो वर्षों से हिमालय की पर्वत श्रृंखला, हिमाच्छादित पर्वत श्रृंखलाएं जो नजर नहीं आती थीं, आज दूर दराज के इलाकों से भी हिमालय के वो ग्लेशिएटेड और स्नो पीक माउंटेन्स भी नजर आने लगे हैं। बिहार के सीतामढ़ी से हिमालय के चोटियों का दर्शन हुआ, अंबाला और सहारनपुर से भी हिमालय के चोटियों का दर्शन हुआ। ये एक अद्भुत अनुभव है। ये ऐसा क्यों हुआ? शायद इस 60 दिनों के दौरान जब हम अपने व्हीकल के एमिशन से, पर्यावरण के प्रदूषण से, फैक्ट्री के प्रदूषण के द्वारा जो वायुमंडल को हम प्रभावित कर रहे थे, उनमें रोकथाम हुई और उस रोकथाम का नतीजा यह हुआ कि हमारा वायुमंडल स्वच्छ हुआ, एयर क्वालिटी इंप्रूव किया, डस्ट पार्टिकल्स सेटल कर गए और हम एक स्वच्छ हवा में, स्वच्छ वातावरण में अपने आप को भी देखते हैं, अपने आप को महसूस करते हैं और दूर से हिमालय की पर्वत श्रृंखला को भी देख पाते हैं, जल की स्वच्छता को भी महसूस कर पाते हैं, पशु पक्षियों की आवाजें, पक्षियों की चहचहाहट, तितलियों और भौरों के गूंज, ये सब भी हमने महसूस किया है और उसका भी आनंद हम सभी ले रहे हैं। देखिए, प्रकृति के साथ अगर हम अपना समय देते हैं तो न केवल हम अपने दूसरे पशु पक्षियों के साथ उनकी सहायता करते हैं, बल्कि मानव जाति, हम सभी अपने आप को भी लाभान्वित करते हैं। ऐसा देखा गया है कि प्रकृति के साथ, पेड़ पौधों के साथ, फूल पत्तियों के साथ, तितलियों के साथ अगर आप समय व्यतीत करते हैं, आप प्रकृति के साथ समय देते हैं, तो आपके स्वास्थ्य में सुधार होता है, आपकी जीवन शक्ति बढ़ती है और आपका उत्साह और अधिक कार्य करने के लिए और अधिक प्रगति पे पथ पर आगे बढ़ने के लिए विकसित होता है।
ऐसा महसूस किया गया है कि प्रकृति के संग अगर आप जुड़ते हैं तो आपके अंदर की उदासीनता समाप्त होती है और आपकी उदासीनता व्यक्तिगत रूप से समाप्त होने के पश्चात आपके परिवार की उदासीनता समाप्त होती है, परिवार में हर्ष का माहौल बनता है और सभी लोग, बड़े, बूढ़े, बुजुर्ग, युवा, सभी लोग एक नए जोश के साथ जीवन जीने की कला सीखते हैं। प्रकृति के साथ जुड़ने से हमारा इम्यून सिस्टम मजबूत बनता है। इधर कोरोना वायरस के दौरान विभिन्न स्तरों पे जो चर्चा हो रही है कि उससे, कोरोना से अपने आप को मुक्त करने के लिए या लड़ने के लिए आपकी प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होनी चाहिए। तो ये इम्यून सिस्टम, प्रतिरोधक क्षमता कैसे मजबूत होगी, उसका एक बहुत महत्वपूर्ण ये आयाम है कि आप प्रकृति से जुड़ें, खुले आकाश में, जंग आ, पेड़ पौधों के बीच, स्वच्छ हवा में अगर आप समय गुजारते हैं, अच्छी धूप का सेवन करते हैं, तो आपकी प्रतिरोधक क्षमता जो है वो बढ़ती है। प्रकृति के साथ जुड़कर हमारा देश, हम सभी अध्यात्म से कुछ अधिक लगते हैं, जुड़े हैं। यह हमारा, ये हमारी ऐतिहासिक विरासत है। तो अगर हम प्रकृति के साथ जुड़ते हैं तो हमारा अध्यात्म बोध भी कहीं ना कहीं विकसित होता है और ये हमारे मानसिक शांति में हम सबों को प्रेरित करता है। हमारी सृजन क्षमता बढ़ती है, सृजनात्मकता का बोध होता है। और यही नहीं, आप ऐसा देखेंगे और इस तरह से महसूस किया जा रहा है कि हम सबों की यादाश्त शक्ति, हमारा मानसिक संतुलन, ये सभी पृथ्वी के साथ जुड़कर मजबूत हो रहा है। सारांश यह कि अगर हम पृथ्वी के साथ, प्रकृति के साथ समय देते हैं तो न केवल हम व्यक्तिगत स्तर पर, पारिवारिक स्तर पर और सामाजिक स्तर पर मनुष्य और मनुष्यता के साथ हम जुड़ते हैं और लाभकारी काम करते हैं, बल्कि दूसरे जीव जंतु, फूल पौधे, पेड़ और जंगल, जल, सबों के साथ हम उतना ही न्याय करते हैं जितना हम अपने ऊपर न्याय करते हैं। इसलिए आज का ये दिन विश्व पर्यावरण दिवस, इस वर्ष का खासकर मैं कहना चाहता हूं कि ये बहुत विशेष दिन है पूरी दुनिया के लिए, क्योंकि पिछले दिसंबर माह से, दिसंबर 2019 से हम सभी पूरी दुनिया के लोग त्राहि त्राहि कर रहे हैं, सभी परेशान हैं और हमें जल्द से जल्द इस त्राहिमाम से बाहर निकलना है। और उसका एक ही उपाय है, हम सभी प्रकृति के साथ खिलवाड़ करना बंद करें, प्रकृति प्रकृति के साथ समय दें और जिस तरह से अपने आप के प्रति हम सजग होते हैं, अपने स्वास्थ्य के लिए सजग होते हैं, वैसे ही पृथ्वी के स्वास्थ्य के लिए भी, प्रकृति के संरक्षण और उसके स्वास्थ्य के लिए भी अपना उतना ही योगदान दें। आज का दिन मेरी तरफ से आप सबों को यही आह्वान है। बहुत बहुत धन्यवाद।